नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel speed network पर। जी दोस्तों, आज केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है। जी दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है, बड़ी खुशखबरी भी है और बड़ी खबर भी है। सैलरी पर पड़ेगा आपके सीधा असर। जी हाँ दोस्तों, क्या अपडेट है ये इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर एक लेटेस्ट न्यूज़ आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि नेशनल काउंसिलिंग ऑफ जेसीएम के सेक्रेटरी स्टाफ साइड शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक औसत महंगाई दर को देखते हुए इतनी बढ़ोतरी की संभावना है। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अगले महीने से महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी की घोषणा हो सकती है। जनवरी 2021 से लंबित डीए बढ़ोतरी पर कर्मचारियों को काफ़ी दिनों से राहत उम्मीद है, राहत मिलने की काफ़ी दिनों से इन्हें उम्मीद है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि माना जा रहा है कि यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, माना जा रहा है कि कोरोना के मौजूदा हालात को देखते हुए डीए डीए में मूल वेतन का कम से कम चार प्रतिशत इजाफा दिया जा सकता है। National counselling of G C M के secretary staff side Shiv Gopal Mishra के मुताबिक औसत महंगाई दर को देखते हुए इतने की बढ़ोतरी की हमें संभावना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जानकारी के लिए मिश्रा जी के मुताबिक हम अगर माने तो दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मिश्रा जी के मुताबिक कोरोना की दूसरी लहर के चलते सरकार की प्लानिंग को एक तरफ से इकट्ठा एक तरफ से झटका लग सकता है, वो लगा भी है। दूसरी जो कोरोना की लहर आई है उससे झटका लगा है दूसरा, और इस वजह से डीए बढ़ोतरी की घोषणा जून 2021 तक हो सकती है। इसे लेकर हम वित्त मंत्रालय के विवेक विभाग डीओई और कार्मिक विभाग डीओपीटी के अधिकारियों के साथ संपर्क में है और लगातार बातचीत का दौर जारी है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप, बता दें कि डीए का भुगतान, जो डीए का भुगतान है वो तीन किस्तों में करने पर बातचीत चल रही है। मौजूदा समय में कर्मचारियों को सत्रह फीसदी डीए का भुगतान किया जा रहा है। इसे जुलाई 2019 में लागू किया गया था। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस अपडेट की एंड यहीं पर है और आपको बता दूं कि सारांश यहीं पर है। इसके बाद डीए का जो रिवीजन जनवरी 2020 में होना था पर कोविड की वजह से इसे रोका गया है। इसके बाद तीन बार ऐसा ही किया जा चुका है। ये रिवीजन जो पेंडिंग है डीए की तीन किस्तें एक जनवरी 2020, एक सात दो हज़ार बीस और एक एक दो हज़ार एक से लंबित है। तो दोस्तों ये थी आज की मुख्य अपडेट। और आपको बता दूं कि जानकारी के लिए कि नेक्स्ट अपडेट है वो बहुत ही अच्छी और बहुत ही आपके लिए यूजफुल अपडेट है। अपडेट क्या है जान लेते हैं दोस्तों कि मुश्किल दौर में काम आने वाली, जो कि मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर शो करके, मुश्किल दौर में जो काम आने वाली पीएफ के जो सात लाख ऐसे जो पैसे हैं, जो ऐसे पैसे जो आपके मुश्किल में काम आ सके। कैसे? दोस्तों मैंने वीडियो पहले भी बना दिया था, लेकिन काफ़ी लोगों को पता नहीं चला था कि इसको कैसे इसका लाभ लेना है, कैसे इसका फ़ायदा लेना है। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी, कैसे आपको लाभ इसका लेना है। दोस्तों पीएफ अकाउंट में एक इंश्योरेंस भी अकाउंट होल्डर को मिलता है, जो लाइफ जो रिस्क, जो लाइफ की रिस्क होती है उसमें पॉलिसी की तरफ से होता है। और दुर्भाग्यवश खाता जो कि मृत्यु हो जाती है या फिर कुछ अचानक ऐसी घटनाएँ हो जाती है जिसके लिए वो अकाउंट होता है। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पर, मुश्किल दौर में काम आने वाले पीएफ के सात लाख रुपए ऐसे निकाले जाते हैं। यह है पूरा तरीका इसका निकालने का। नौकरी पैसा लोग अपनी सैलरी का एक हिस्सा पीएफ के रूप में जमा करते हैं और ये पैसा ज़रूरत पड़ने पर या रिटायरमेंट के वक्त उनके खाते में आता है, उनके खाते में और काम भी आता है। ठीक है, इसके साथ ही पीएफ अकाउंट में एक इंश्योरेंस भी अकाउंट होल्डर को मिलता है। आपको बता दें कि अगर आप अकाउंट होल्डर है या फिर आपने अकाउंट वहाँ पर ओपन करवाया तो आपको वहाँ पर ये इंश्योरेंस की सुविधा फ्री मिलती है। लाइफ रिस्क पॉलिसी की तरफ से होता है, जो कि लाइफ में कोई भी रिस्क है तो उसकी पॉलिसी होती है। और दुर्भाग्य, ये तो बता दिया मैंने, दुर्भाग्यवश खाता धारक की मृत्यु हो जाने पर उसके परिजनों को क्लेम मिलता है। ये सुविधा इंश्योरेंस जो सात लाख रुपए की होती है, जो कि दुर्भाग्यवश अकाउंट होल्डर की मृत्यु होने पर उनके घर वालों को मिलती है। दोस्तों यहाँ पर बता देते हैं कि ऐसे में आपको जानकारी दे देते हैं हम, ऐसे में जानते हैं कि इंश्योरेंस से जुड़े खास बातें और साथ ही जानते हैं कि ये पैसा किस किस तरह निकाला जा सकता है। दरअसल हर पीएफ अकाउंट होल्डर और उनके परिजनों को इसकी जानकारी होनी चाहिए ताकि मुश्किल घड़ी में उन्हें आर्थिक मदद मिल सके और वो इसका फ़ायदा ले सकें। तो हम दोस्तों जानते हैं कि क्या इसका फ़ायदा किस प्रकार लेना है, हमें कैसे लेना है, आपको बता देते हैं। कैसा जो कैसे लेनी है हमको इंश्योरेंस का फ़ायदा और कैसा इंश्योरेंस होता है ये। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये लाइफ रिस्क पॉलिसी की तरफ से होता है। कर्मचारी डिपॉजिट लिंक्ड इंश्योरेंस योजना के तहत ये बीमा पीएफ खाता धारकों को दिया जाता है। इस योजना के तहत सब्सक्राइबरों को बीमा करवाया जाता है, सब्सक्राइबरों का बीमा करवाया जाता है जो कर्मचारी की नौकरी के दौरान मृत्यु हो जाने पर मिलता है। इसमें कर्मचारी को सात सात लाख रुपए तक का बीमा मिलता है। पहले ये राशि छः लाख रुपए थी, लेकिन अब इसको बढ़ाकर सात लाख रुपए कर दी गई है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ मुश्किल दौर में जो हम इसे कैसे ले सकते हैं। मुश्किल दौर में काम काम में आने वाले पीएफ के सात लाख रुपए कैसे निकाल सकते हैं, ये पूरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, मुश्किल मुश्किल दौर में काम आने वाले पीएफ के सात लाख रुपए ऐसे निकाल सकते हैं आप, वो मैं आपको यहाँ पर शो करके बता देता हूँ। मुश्किल दौर में काम आने वाले पीएफ के सात लाख रुपए पीएफ अकाउंट में एक इंश्योरेंस भी अकाउंट होल्डर को मिलता है, जो लाइफ सर्टिफिकेट जो लाइफ सर्टिफिकेट के साथ में ये रिस्क की जो पॉलिसी होती है उस रिस्क की पॉलिसी के हिसाब से मिलती है। और जो भी खाता धारक की किसी भी दुर्भाग्यवश मृत्यु हो जाती है तो उसको ये क्लेम मिलता है। मुश्किल दौर में काम आने वाले पीएफ है जो पूरी तरीके से आपको बहुत ही हेल्पफुल जानकारी है ये, ठीक है। और नौकरी पेशा लोग अपनी सैलरी का एक हिस्सा पीएफ के रूप में जमा करते हैं, वो पैसा रिटायरमेंट के समय उसमें काम आते हैं। इसके बाद ही पीएफ अकाउंट में एक इंश्योरेंस भी अकाउंट होल्डर को मिलता है, जो कि लाइफ रिस्क पॉलिसी की तरफ से होता है, जिसमें मैंने आपको ये बता दिया। दोस्तों ये लाइफ रिस्क की जो पॉलिसी की तरफ से होता है, इसमें कर्मचारी डिपॉजिट लिंक्ड इंश्योरेंस योजना के तहत ये बीमा आपको मिल जाता है। इसकी पहले राशि थी वो छः लाख रुपए थी, अब इसकी सात लाख हो गई है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर मुख्य बात बता देता हूँ सीधी आपको, कब मिलता है इंश्योरेंस, ये जानकारी आपको लेनी बहुत ज़रूरी है। कब मिलता है इंश्योरेंस? EPFO के एक एक्विट कर्मचारी की अगर सेवा अवधि के दौरान मृत्यु हो जाती है, EPFO की बात कही जा रही है, तो उसका क्लेम मिलता है। ये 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 राशि जो सात लाख रुपए मिलती है, इसकी अलग तरह से गणना की जाती है, जो आपकी नौकरी पीरियड पर निर्भर करती है। इस बीमे में ये जो बीमा होता है, इस बीमे में मिलने वाली राशि बारह महीनों में मिले मासिक वेतन का तीन गुना होती है। मतलब कि आपको कितने मासिक में मिलने वाले वेतन का तीन गुना होती है। अब देख लीजिए आपकी वेतन कितनी है, उससे तीन गुना मिल सकती है, लेकिन ये सात लाख से ज़्यादा नहीं मिल सकती है, ठीक है दोस्तों। और आपको यहाँ पर बता देते हैं, नीचे ये जानकारी दी गई है किससे और कैसे मिलता है ये क्लेम, ठीक है, ये भी बता देता हूँ दोस्तों मैं आपको।
अन्य सर्विस जो सेविंग स्कीम और बैंकिंग जो व्यवस्था की तरफ़ से इंश्योरेंस में भी अकाउंट होल्डर की मृत्यु हो जाने पर उसकी नॉमिनी को ये पैसे मिलते हैं। इसके अलावा कई परिस्थितियों में कानूनी अधिकारियों जो उत्तराधिकारी है, उसे भी ये क्लेम दिया जाता है। उचित कार्रवाई के बाद उन्हें पैसा मिलता है। इसके लिए सबसे पहले EPFO से संपर्क करना होता है। पीएफ पर यह सुविधा भी मिलती है। पीएफ पर आपको क्या सुविधा मिलती है? पीएफ अकाउंट पर इंश्योरेंस के साथ ही अकाउंट होल्डर को पेंशन, लोन जैसी सुविधाएँ भी मिलती है। इससे लोग आवश्यकता पड़ने पर ही पैसे ले सकते हैं। रिटायरमेंट के बाद पेंशन हासिल कर सकते हैं और साथ ही में EPFO इमरजेंसी में भी ये पैसे आप निकाल सकते हैं और मौके पर आप इसे पैसों को काम में ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी अपडेट। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको हर रोज़ ऐसी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।